हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं Tarot with Krishna में आज एक और सेशन। और आज के लिए जो टॉपिक है ये है कि पाजिटिविटी को आकर्षित कैसे करें, अपने जीवन में पाजिटिविटी को कैसे लेकर आएं, पाजिटिविटी के आने के मार्ग को प्रशस्त कैसे करें, यही आज का विषय है और इसी पर आज की टैरो रीडिंग पूरी पूरी बेस्ड है। इसके लिए मैंने तीन स्पिरिचुअल पाइल्स बनाई हैं, मतलब जो हमारी पाइल्स हैं ये थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी से ओत-प्रोत हैं, क्योंकि इनके सिंबॉलिक्स बड़े स्पिरिचुअल हैं, जो आपकी स्क्रीन पर अब एक साथ दिखाए जा रहे हैं। भगवान राम और माता सीता Pile 1, भगवान शिव और माता पार्वती Pile 2, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी Pile 3। तो तीन कपल्स आपकी स्क्रीन पर एक साथ हैं और तीनों कपल्स में से जो कपल यानी कि ईश्वर का जो जोड़ा आपको ज़्यादा अच्छा लगता है, जो एक फील देता है या आपको ऐसा लगता है आज के लिए इस रीडिंग के लिए कि इन्हें ही अपनी पाइल आपको बना लेना चाहिए, इन्हें ही अपनी पाइल चुन लेना चाहिए, उनको अपनी पाइल मानिए, उनके प्रति श्रद्धा का भाव लाइए और आज की रीडिंग को देखिए, ये आपके साथ रेजोनेट करेगी। ये जनरल रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है, तो जब से आप इसको देख रहे हैं ये वहीं से आपके साथ रेजोनेट करनी शुरू कर देगी। हर बार की तरह इस बार भी टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। अपनी पाइल की रीडिंग को डायरेक्टली देखने के लिए आप टाइम STAMP पर क्लिक करेंगे तो वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा, बीच की सारी चीज़ें स्किप हो जाएंगी और आप डायरेक्टली अपनी पाइल की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का Astroguru चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करूंगा। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती हैं। और मेरे पुराने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बार बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल टैरो रीडर, एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हूं। तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल tarot reading सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है, तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर केवल मैसेज करिए। मैसेज के ही थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने के लिए। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी पाइल में मिलते हैं। हेलो Pile 1, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने भगवान राम और माता सीता को चुना था। मेरे बगल में भगवान राम और माता सीता की जोड़ी को लगा दिया गया है। भगवान राम और माता सीता के आशीर्वाद से आज की इस रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए टैरो से क्या आता है। आज के टैरो की रीडिंग के लिए मैंने दो डेक्स ली हैं। सबसे पहला है ये चक्रा विजडम टैरो डेक जो ट्रेडिशनल 78 कार्ड्स का है। दूसरा है गॉडेस गाइडेंस ओरेकल। ठीक है, तो शुरू करते हैं।
Card नंबर वन आपके लिए अपीयर हुआ है, बहुत ही प्यारा, द वर्ल्ड। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए the hierophant. Card number three आपके लिए है seven of swords. Fourth position पर आपके लिए है थ्री ऑफ कॉइन्स। कॉइन्स को कुछ टैरो डेक्स में पेंटिकल्स भी कहते हैं। और लास्ट कार्ड आपके लिए है टू ऑफ वॉन्ड्स। कॉइन्स को जो पेंटिकल्स कहते हैं उसके पीछे का मामला ये है कि इसमें जो सिक्के, सिक्के ही हैं, कॉइन्स हैं, जिस तरह के कॉइन्स के सिंबल्स को लिया गया है ये पेंटिकल के शेप में होते हैं, मतलब इसके इस राउंड शेप के भीतर पेंटिकल बना होता है। और अगर आप सनातन धर्म के बारे में जानते हैं तो जो देवी दुर्गा या माता त्रिपुर सुंदरी या एक आद्य शक्ति का जो प्रतीक चिन्ह है वो पेंटिकल ही है। ठीक है, <laughs> शुरू करते हैं। पाजिटिविटी को अपनी ओर कैसे अट्रैक्ट करें, आज का हमारा यही टॉपिक है। ओके, बहुत बढ़िया, पाइल नंबर वन। खैर, आपने शुरुआत काफ़ी अच्छी कर दी है, इसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। लेकिन थोड़े पास्ट की बात करें, क्योंकि जो पास्ट की चीज़ें हैं वो हमारे प्रेजेंट को कई बार कंट्रोल कर लेती हैं और अकॉर्डिंगली फ्यूचर हमारा अलग हो जाता है। क्रोनोलॉजी, ठीक। <laughs> जब से अमित शाह ने क्रोनोलॉजी वर्ड यूज़ किया है, ये बड़ा प्रचलन में भी आ गया भारत में, वरना पहले कभी-कभी यूज़ करते थे लोग। तो आपके जीवन में कई मर्तबा बदलाव आए हैं, कई बार के परिवर्तन आए हैं, चीज़ों ने, लोगों ने, सिचुएशन ने आपको इग्नोर किया है कई बार, चीज़ों को, सिचुएशन को, लोगों ने, आ, लोगों को आपने भी कई बार इग्नोर किया है। कई बार कई सारी चीज़ों को बनाने के चक्कर में, कई बार अपने आप को सुधारने के चक्कर में, कई बार एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी सिचुएशन के लिए जहां पर आपको लगा कि आप डैमेज को मैनेज कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, और इस वजह से आपने उस पूरे मामले में अपने आप को फंसा दिया। सही शब्द है ना ये, फंसा दिया। और फंसने के बाद आपको समझ में आया कि इस पॉइंट पर आपको इन्वॉल्व नहीं होना था, लोगों को उनके हाल पे छोड़ देना चाहिए था, लेकिन आप छोड़ नहीं पाए, गलत भी समझे गए। अच्छा जी, <laughs> कभी-कभी कुछ अप्रोप्रिएट वर्ड्स होते हैं, नहीं बोलना चाहता मैं यहाँ, लेकिन चलो बोलता हूँ। गालियाँ भी सुनी हैं <laughs> और गलत तो ठहराए ही गए लगातार कई बार। अच्छा, ये जो गलत ठहराए जाने वाले का मामला है, सेवन ऑफ द सॉर्ड्स की ये जो आ, कार्ड है, ये कहते हैं कि जाना समझा मामला, जहां पता था कि फजीहत होगी, फजीहत का मतलब डिफेमेशन हो जाएगी, इमेज खराब हो जाएगी, अपमान हो जाएगा, फिर भी आपने अपने आप को इन्वॉल्व किया। हिम्मत का काम है, काफ़ी हिम्मत का काम है, बुरा नहीं है। एक्चुअली क्या है समझिए, थोड़ा सा आपकी तारीफ़ कर देनी चाहिए ना, बहुत कुछ गड़बड़ कर भी चुके हैं तो थोड़ी सी मोटिवेशन लीजिए। एक्चुअली मैं नहीं दे रहा हूँ, यहीं से आ रही है। अब ध्यान से सुनिए हायरोफेंट के कार्ड की इंफॉर्मेशन। उस पूरे मामले में आपका उन चीज़ों में इन्वॉल्व होना भी सही था, अपने आप को वहाँ से हटाने की प्रक्रिया में ले आना भी सही था, गलत कुछ नहीं था। उस मोमेंट के हिसाब से लिया गया वह निर्णय बिल्कुल सही था, लेकिन आज के दृष्टि से अगर देखें तो शायद वो गलत है। तो उस चीज़ को पीछे छोड़कर अब हम आगे बढ़ते हैं। मामला क्या है अब इसको समझें कि जो चीज़ आप मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं और जो चाहते हैं कि एक पाजिटिविटी आपके जीवन में अपीयर हो, क्योंकि पाजिटिविटी से ही बहुत कुछ संचालित हो जाता है और पाजिटिविटी से जो संचालित होता है वो आपके जीवन को एक ऐसी दिशा देता है जो भविष्य की योजनाओं में आपको सफलता देगा। न सिर्फ सफलता देगा बल्कि आपके जीवन के कई मामलों को, कई एक तरह से कहें तो एस्पेक्ट को लाइफ के चेंज करेगा पाजिटिविटी में। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, निगेटिविटी अट्रैक्ट ज़्यादा हो रही है, पाजिटिविटी कम। जितना पाजिटिविटी लाने की कोशिश करते हैं, जैसे अब इस पूरे सिनेरियो को समझें, वर्तमान में आपके किए गए हर एक प्रयास पर उंगली उठ रही है, लोगों के द्वारा हूट किया जा रहा है, आपकी कमियां निकाली जा रही हैं, अच्छा काम करने के बावजूद वैल्यू नहीं दी जा रही है। अब क्या करें, ये तो दुखद हो गया। <clears throat> इस पूरे सिनेरियो में आपको बस थोड़ा सा चीज़ों को फ्लो में चलते रहने देना है, थोड़ा सा फ्लो में चलते रहने देना है। जब चीज़ों को थोड़ा सा फ्लो में चलते रहने देंगे, देखिए कभी-कभी कुछ चीज़ें खराब हो रही हैं तो उनको रोकिए मत, ठीक है। कुछ चीज़ों के खराब होने से भी बेहतर चीज़ें आ जाती हैं। कुछ चीज़ें खराब हो जाएं, सिरका खाया आपने, एक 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 चीज़ होती है सिरका, अब उसको विनेगर बोलते हैं लोग इंग्लिश में। <clears throat> विनेगर एक अलग चीज़ है, वो तो चाइनीज़ वाला मामला है, वाइट कलर का होता है। एक सिरका होता है जो भारत में जानते होंगे आप लोग, डार्क कलर का होता है, जिसे दादियाँ गुड़ में डाल के बनाती थीं या गन्ने के रस में बनाती थीं। वो अगर आपने उस बनने की प्रक्रिया में ढक्कन उठा के देखा होगा तो आपको ठीक से पता होगा। अब मैं यहाँ पर खोल के नहीं बोलूँगा, आप समझ रहे हैं क्यों। तो आपने देखा होगा कि डॉट डॉट डॉट, ठीक है।
लेकिन उस प्रक्रिया से गुजरे बिना वह स्वाद नहीं आ सकता, नहीं ला सकते ना, हो ही नहीं सकता। मीन्स कुछ चीज़ों को खराब हो जाने देना चाहिए, जैसे कुछ रिलेशन, जैसे कुछ लोगों का मूड, जैसे कुछ लोगों का आपके बारे में नज़रिया, वैसे भी खराब है, ऐसे भी खराब है, थोड़ा और खराब हो जाएगा, फर्क क्या पड़ जाएगा, कुछ भी नहीं पड़ेगा। पाजिटिविटी को आने के लिए दरवाजे को खोलना है। आप टांग अड़ा के बैठे हुए हैं उस दरवाजे पर, आने नहीं दे रहे पाजिटिविटी को, लाएंगे कैसे? सबसे पहला काम, अपने काम से काम रखिए। ये एक छोटी सी चीज़ आपसे हो नहीं पा रही पिछले काफ़ी समय से, इसको थोड़ा थोड़ा सीखिए, थोड़ा थोड़ा करने की कोशिश कीजिए। और तारीफ या क्रिटिसिज्म, आपकी अप्रिसिएशन या क्रिटिसिज्म, दोनों को अवॉइड कर दीजिए। सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, भगवान कृष्ण गीता में बारहवें अध्याय में कहते हैं, सुख और दुख में जो समान है, लाभ और हानि में जिसका भाव नहीं बदलता, यो मद भक्त स मे प्रिय, ऐसा भक्त मुझे प्रिय है। क्यों प्रिय है? क्योंकि वो स्टेबल है। इसलिए नहीं प्रिय है कि वो इग्नोर कर रहा है, उसको पता ही नहीं है सुख है कि दुख है, उसको मालूम ही नहीं चल रहा बुद्धू को कि फायदा हो रहा कि नुकसान, फिर तो बुद्धू है ना। अगर सुख है या दुख उसको पता नहीं चल रहा तब तो इडियट है, क्योंकि तुमको दिख नहीं रहा। लाभ हुआ या हानि, प्रॉफिट हुआ या लॉस, ये भी नहीं पता चल रहा, फिर तुम इडियट हुए। लेकिन जो समभाव है, जानते हुए भी, देखते हुए भी, समझते हुए भी समभाव है, स्टेबल है, अस्थिर है, सॉरी स्थिर है, अस्थिरता नहीं है, वह भक्त मुझे प्रिय है। जो जान रहा है लाभ है फिर भी शांत है, जो जानता है हानि हो गई फिर भी शांत है, जो जानता है बहुत भारी सुख आ रहा है फिर भी शांत, उसी भाव में मुस्कुराहट लेके बना हुआ है, जो जानता है बहुत लंबा इसमें दुख हो गया है, कुछ तकलीफ की बात है, फिर भी चेहरे पर वो जो एक मामूली सी हल्की सी मुस्कुराहट है वो बनी है। दुख में दुखी नहीं, सुख में सुखी नहीं। तो ये तो खैर स्पिरिचुअलिटी में चला जाएगा। तो आपको क्या करना है, दूसरे लोगों के सुख और दुख, अब यहाँ ना अपने वाले को नहीं करना है, यहाँ पर हम पूरा मेटेरियलिस्टिक चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको अपनी पाजिटिविटी ठीक करनी है, अट्रैक्ट करना है, ठीक, स्पिरिचुअल नहीं होना है, मतलब वो गीता वाले मामले को थोड़ा सा फॉलो करना है, लेकिन हम थोड़ा सा जिसको कहते हैं ना कि मिडिल वे ले लेंगे। अब मिडिल वे क्या है, आप, अच्छा रुको, ठीक है, आपको करना यह है कि इस पूरे मामले में दूसरों का आस्पेक्ट, दूसरों की परसेप्शन को बिल्कुल निगलेक्ट कर देना है, नकार देना है, और बिल्कुल समझो ध्यान ही नहीं दे रहे।
चलने दीजिए उधर जो चल रहा है। अपने काम से काम और अपने काम पर फोकस और अपने काम की सत्यता, पूर्णता और क्वालिटी पर भरोसा, जब ये चीज़ करेंगे तो आपके लिए चीज़ें एक नए दरवाजे की तरह खुलेंगी, एक नया हवा का झोंका आएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि सब कुछ मिल जाएगा, उसमें टाइम लगेगा। उस टाइम लगने का क्या मामला है, अब पाजिटिविटी आनी शुरू होगी। क्यों? क्योंकि आपने जो जैसा है बुरा स्वीकार कर लिया, जो जैसा है अच्छा स्वीकार कर लिया। ये स्वीकार की भावना ही उस दरवाजे को खोल देगी। अब लेते हैं गॉडेस गाइडेंस ओरेकल और देखते हैं कि देवियां आपके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन देती हैं, गॉडेस क्या बताती हैं कि आपके लिए क्या करना है आपको इस पूरे मामले पर। ठीक है, थोड़ी सी डिवाइन गाइडेंस ले ली जाए ना, ट्रेडिशनल वाली तो हो गई है। पहला कार्ड आपके लिए क्वान येन, सेकंड पोजीशन पर आपके लिए माता सरस्वती, प्रेम की, संगीत की, ज्ञान की देवी। मोस्टली इनको ज्ञान की देवी के रूप में पूजा जाता है। माता सरस्वती प्रेम, प्रेम का मतलब वो कामदेव वाला नहीं है। प्रेम का मतलब होता है जो निस्वार्थ भाव से प्रेम किया जा रहा है, ठीक है, वो वाले प्रेम की बात है। प्रेम बिल्कुल अलग, आपको एक फूल से प्यार हो सकता है। <laughs> तीसरा कार्ड आपके लिए है माओ। माओ, इनको कभी-कभी कहीं माऊ कहते हैं, कहीं-कहीं मावू कहते हैं, ठीक है, तो दोनों चीज़ें हैं। मावू, मावू ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा सुनने में आसान है, माओ में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। ये इस पूरी धरती की देवी हैं, इनको मदर नेचर कहते हैं, ठीक है। और चौथा कार्ड आपके लिए है वेस्ता। वेस्ता वस्तुतः एक ऐसी देवी हैं जो आपके घर की पूरी एनर्जी को मैनेज करके रखती हैं। लास्ट में आपके लिए जो कार्ड अपीयर हुआ है यह है ओनाक। ओनाक जो है एक देवी हैं जो चीज़ों के संपादन में रुचि रखती हैं। संपादन मतलब चीज़ें किस ढंग से हो रही हैं, कितना बेहतर हो रही हैं, हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, इसमें रुचि रखती हैं। लेकिन ये बड़ी धैर्य वाली हैं, इत्मीनान रखती हैं। ये इनके बारे में कहते हैं कि ये सदियों और हजारों सालों के इंतजार को भी आसानी से कर सकती हैं, क्योंकि इनको पता है कि चीज़ें तो होंगी लेकिन कभी-कभी समय लेंगी। ठीक, अब इस चीज़ को पूरा समझें। कुआन यिन ये कहती हैं कि आप कभी-कभी दूसरों के दुख में जो दुखी होके एक दया की भावना फील करते हैं, ये गलत है। कभी भगवान बुद्ध के बारे में सुना होगा तो उनके बारे में कहा जाता है भगवान बुद्ध बड़े करुणावान थे। भगवान विष्णु के बारे में सुना होगा या पढ़ा होगा तो उन्हें करुणा शंकर कहते हैं। भगवान शिव को करुणा शंकर कहते हैं, भगवान विष्णु को भी करुणा के सागर कहा गया है। ठीक है, करुणा, करुणा क्या है? करुणा मीन्स कंपैशन। <clears throat> करुणा दया नहीं है, कंपैशन मर्सी नहीं है। कुआन यिन कहते हैं कि आपको उस मर्सी से बाहर निकल करके कंपैशन में आना है, <clears throat> लेकिन पहली कंपैशनेशन आपको खुद के साथ करनी है, जिसको मैं कभी-कभी अपनी भाषा में कहता हूं कि थोड़ा खुद पे रहम करिए। <laughs> ये कहना बड़ा मज़ेदार भी है और दुखद भी, दोनों है, ठीक है। बड़ा मज़ेदार है क्योंकि किसी को कहना कि भाई थोड़ा अपने ऊपर रहम करो <clears throat> तो एक हंसी की बात आ जाती है, और दुखद इसलिए है कि आपके दुख के साथ जब कंपैशन आ जाता है मेरा, कभी-कभी पर्सनल रीडिंग में भी होता है ऐसा, तो उस कंपैशन में आपकी फीलिंग फील होनी शुरू हो जाती है। तो वहाँ पर आपको ये, चूँकि बोलचाल की भाषा में ही समझा पाऊँगा, तो कहता हूँ खुद पर रहम करो। तो ये कहती हैं खुद पर रहम करो, लेकिन खुद के साथ कंपैशनेट हो जाओ, मतलब अपनी पीड़ा को फील करो, अपनी पीड़ा को उस फीलिंग के साथ में कनेक्ट हो जाओ, कनेक्टिविटी बना लो। <clears throat> जीसस को जब सूली पर टांगा जा रहा था और उनके हाथों में कीलियां ठोकी जा रही थीं, तो जीसस देख रहे थे, लोग रो रहे थे, उनके हाथों में किलियां दोनों हाथ साइड में करके ठोक दी गई, उनके दोनों पैरों में ठोक दी गई और सलीब को खड़ा कर दिया गया। साथ में दो चोरों को लटकाया गया सलीब पर, दो चोर भी थे साथ में। कभी आपने वो इमेज देखी होगी, बीच में जीसस हैं, साइड में चोर हैं। वो इसलिए था कि वो राजा जो था वो ये दिखाना चाहता था कि इस व्यक्ति को जिसे तुम ईश्वर का एक बहुत बड़ा मैसेंजर मान रहे हो, इसकी चोरों से ज़्यादा वैल्यू नहीं है, ये चोरों के ही समकक्ष है, इसलिए चोरों के साथ इसको सजा दी जा रही है। और उस समय जीसस के मुंह से निकला कि हे ईश्वर, तू मुझे क्या दिखा रहा है। ये बड़ा मज़ेदार था, इसको क्यों समझा रहा हूं उसको सुनिए। ये मज़ेदार इसलिए था क्योंकि जीसस अपने साथ कंपैशनेट नहीं थे, दुनिया के साथ तो हो गए थे, खुद का कंपैशन नहीं आया था खुद के साथ। <clears throat> जीसस की मूर्तियां जिन्होंने बनाई, जीसस के चित्र जिन्होंने बनाए, वे बड़े समझदार लोग थे, होनहार थे। क्योंकि जीसस ने जब ये लाइन कही कि हे मेरे पिता, हे मेरे परमेश्वर, तुम मुझे क्या दिखा रहे हो, कहीं एक छोटी सी उम्मीद जीसस की रह गई थी, जो कि उनके मानने वालों के उस समय मन में भी था कि ये सूली एक सिंहासन में परिवर्तित हो जाएगी, पुष्प वर्षा होगी, कुछ तो चमत्कार मिरेकल सा हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तब जीसस को फील हुआ कि ये एक अहंकार बचा हुआ था, ये एक घमंड का टुकड़ा रह गया था कि हे ईश्वर, तू मुझे क्या दिखा रहा है, तू मेरे लिए कुछ नहीं करेगा, मैं तेरा बेटा या मैं तेरा मैसेंजर जो भी।
ऐसी सिचुएशन में, ऐसी दर्दनाक सिचुएशन में हूं और तुम मूक, शांत, खामोश, कुछ भी नहीं, क्या दिखाते हो मुझे? और इसी पॉइंट पर जीसस को गलती का भी एहसास हुआ, कंपैशन अंदर घुस गया और जैसे ही अपने साथ एक पीड़ा और करुणा का भाव अपीयर हुआ, करुणा आ जाती है, जीसस का सिर झुक गया। और उसी झुकने में एक तरीके से समझें तो सब कुछ हो गया। <clears throat> जीसस कनेक्ट हो गए अपने पिता से। और इसीलिए अगर आपने कभी चर्च की मूर्ति देखी हो या आपने फोटोग्राफ देखा हो, गूगल पे सर्च करके देख लेना, जीसस की क्रॉस पर जो इमेज है, जो मूर्ति बनी है, उसमें उनका सिर नीचे की ओर झुका हुआ है और वो नीचे देख नहीं रहे हैं, सिर झुका हुआ है। उस गलती के एहसास से झुका है जिस गलती ने उस कंपैशन को रोक रखा था, उस कनेक्शन को एक मामूली से तार से रोक के रखा था। बिजली के तार को जरा सा अगल बगल में साइड में हटा दीजिए, पूरी बिजली खत्म। जरा सा एक इंच दूर कर दीजिए तो लाइट बंद हो जाती है ना, एक इंच भी ज़्यादा है, एक दो मिलीमीटर, दो तीन एक दो मिलीमीटर, मुझे पता नहीं है, स्विच में होता होगा शायद एक या दो मिलीमीटर की दूरी होती है, उसी से स्विच ऑफ हो जाता है। उतना भी बहुत काफ़ी है, एकदम चुटकी भर का। तो वो चुटकी भर का उनका रुका हुआ था और वहीं उसी में महापर्व आया, उसी में जीसस क्राइस्ट हो गए। पूरी जिंदगी जीसस थे, लेकिन वहीं पर वो क्राइस्ट हुए। क्राइस्ट मतलब वो व्यक्ति, क्राइस्ट उनको कहा गया और उनको क्राइस्ट के रूप में उसी रूप की उनकी पूजा होती है, उसी रूप को चर्च में लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि वही वो अल्टीमेट टाइम था जब वे god से एग्जैक्ट कनेक्ट हुए थे। कनेक्शन पूरा बन गया था, बिल्कुल पॉइंट भर का भी, रत्ती भर का भी फासला नहीं था, वही पॉइंट था। <laughs> तो कुआन यिन कहती हैं कि खुद से कंपैशनेट हो जाओ, कनेक्ट हो जाओ अंदर। जब अंदर कनेक्ट हो गए तो सरस्वती अब कहती हैं कि फिर लहरियां आ जाएंगी, एक स्पंदन, एक, एक वाइब्रेशन चलनी शुरू होगी। और ये जो वाइब्रेशन है ये इनर पाजिटिविटी की वाइब्रेशन है। और जब ये इनर पाजिटिविटी की वाइब्रेशन आएगी तब मावू, मावू कहती हैं कि तब तुम्हारा एक ऐसा स्वरूप तुम्हें खुद में फील होगा जो अभी तुमने नहीं फील किया। जब मैं गॉडेस की बातें करता हूँ तो कभी-कभी इनकी लैंग्वेज में मैं आपको तुम बोलता हूँ। वेस्टा कहती हैं कि ये जो कंपैशन के साथ की स्वर, ये जो कंपैशन के साथ पाजिटिविटी की लहरियां हैं और ये लहरियां आपके अंदर एक नए को जन्म देंगी, ये एक ऐसी वाइब्रेट एनर्जी को क्रिएट करती हैं जो इस तरह वाइब्रेट होती है जो न सिर्फ आपके बल्कि आपके पूरे घर की एनर्जी को कन्वर्ट करके पाजिटिविटी में चेंज कर देगी। लेकिन अनाक जो कहती हैं वो समझने जैसा है। कहती हैं कि धैर्य बहुत बड़ी चीज़ है। अनाक कहती हैं कि कुआन यिन की बात मान के कंपैशनेट, सॉरी पैशन, हाँ कंपैशनेट तो हो जाओगे, ठीक है, सही बोल रही थी, मैं ही, मुझे ही लगा गलत लाइन आ गई।
ओनाक कहती हैं कि तुम कुआन यिन की बात मानकर कंपैशनेट तो हो जाओगे, भीतर तो मुड़ जाओगे, लेकिन उस अहंकार का क्या करोगे जो तुम्हें हर बार बताएगा कि तुम कंपैशनेट हो गए, हो गए तुम, लेकिन हुए नहीं हो। तो वो कहती हैं धैर्य रखना, धैर्य रखना कि वो क्षण चूक न जाओ। इसीलिए मैंने जीसस की वो बातें इतनी बताई, इसके बताने के पीछे का तुक यही था। कहती हैं ध्यान रखना वो क्षण चूक न जाओ, क्योंकि वो चूक गए तो गलतफहमी में चले जाओगे, और गलतफहमी कुछ भी नहीं करेगी, कोई एनर्जी वेनर्जी वाइब्रेट नहीं होगी, कुछ पॉजिटिव पाजिटिविटी नहीं मिलेगी। <laughs> और ये कहती हैं कि अगर तुमने धैर्य रखा, अपने आप को मोड़ा अंदर और उस कंपैशन को आने दिया, ऐसा नहीं है ना कि आप सोचें कि अच्छा मैं अब कंपैशनेट हो जाऊं खुद से, और एक मिनट बाद अरे हाँ मैं तो कंपैशनेट हो गया खुद से, अरे कुछ नहीं हुआ यार। कहती हैं मुड़ो, फील करो और फील करके वेट करो, उस कंपैशनेट सिचुएशन में तुम्हारी कनेक्टिविटी के बनने का वेट करो। आपकी कनेक्टिविटी जीसस की तरह पूरी हंड्रेड परसेंट तो नहीं बनेगी, कुछ परसेंटेज भी बन जाएगी तो फील हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो एक स्पंदन सरस्वती कहते हैं कि आ जाएगा, तुम्हें महसूस होगा, किसी से कहना नहीं है, वो गूंगे का गुड़ हो जाएगा वो। तो यहाँ थोड़ा सा धैर्य की ज़रूरत है और आपको एक तरह से नए द्वार को खोलना है। ये जो चीज़ें आपको बताई इसको करने की कोशिश करिए, बहुत बढ़िया तरीके से पाजिटिविटी वाइब्रेट भी होगी, और न सिर्फ आपकी बल्कि आपके घर की। एक बार घर की पाजिटिविटी वाइब्रेट होनी शुरू हुई तो घर में रहने वालों की पाजिटिविटी अपने आप वाइब्रेट हो जाएगी। मतलब आपके जीवन में परिवर्तन, और सिर्फ परिवर्तन नहीं, बड़े मिरेकल से परिवर्तन आएंगे। तो पाइल नंबर वन आपके लिए आज की रीडिंग को यहीं क्लोज करते हैं। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello pile number two, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने भगवान शिव और माता पार्वती को चुना था एज ए पाइल के रूप में। मेरे बगल में इनकी फोटोग्राफ लगा दी गई है। तो भगवान शिव और माता पार्वती के सानिध्य और आशीर्वाद के साथ ये रीडिंग शुरू करते हैं। भगवान शिव और माता पार्वती के बारे में बता दूं कि ये जो कपल है भगवान शिव और माता पार्वती का, इनको आदि माना जाता है। आदि देव शिव हैं और आदि देवी, यानी आदि मतलब जो हमेशा से थे, एंडलेस मतलब स्टार्टलेस, इसको एंडलेस तो छोड़िए ना, स्टार्टलेस जिनका कोई शुरुआत भी नहीं है, शुरुआत से भी रहित हैं। जब दुनिया शुरू हुई उससे पहले भी ये थे, ठीक है, जिसको हम कहते हैं ना कि पर ब्रह्म व्याप्त था। पूरी दुनिया जब कुछ भी नहीं थी, ये पूरा ब्रह्मांड नहीं था तो क्या था? ब्रह्म व्याप्त था। फिर ब्रह्म में हलचल हुई, एको हम बहुस्यायः, एक से अनेक हो जाऊं, और शिव और शक्ति दो स्वरूपों में अलग हो गए।
इसी वजह से, क्योंकि शिव शक्ति से अलग नहीं है, शिव अपनी अर्धांगिनी से भिन्न नहीं है, भिन्नता है ही नहीं, एक स्वरूप है, इसीलिए इनको अर्धनारीश्वर के रूप में भी जाना जाता है। और इनकी अर्धनारीश्वर स्वरूप की हालांकि पूजा तो नहीं की जाती है, लेकिन आजकल फोटोग्राफ्स वगैरह तो अवेलेबल हैं, उसको आप देख सकते हैं। जैसे भगवान शिव का जो अर्धनारीश्वर रूप है उसकी पूजा नहीं की जाती है। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता के दौरान जो अपना विराट स्वरूप दिखाया था, उस विराट स्वरूप की भी पूजा नहीं की जाती है। उन्होंने बताया था कि इस रूप की पूजा नहीं की जाती है, तो वो निषेध है। क्योंकि अब क्यों नहीं की जाती है? क्योंकि वो विराट पूजा करने के लिए आपको विराट स्वरूप को बनाना होगा ना, इंडिकेट करना होगा, पिक्चराइजेशन करना होगा। अर्जुन कहते हैं कि आपका तो और छोर नहीं दिखता, न शुरुआत न अंत, पता ही नहीं चलता आप कहाँ तक हैं, तो बनाओगे कैसे भाई उसको? जिसका कोई और छोर नहीं उसको बनाओगे कैसे, ड्रॉ कैसे करोगे? तो जब उसको ड्रॉ नहीं कर सकते तो पूजा नहीं कर सकते। और शिव शक्ति जब एक हो जाते हैं तो वो अर्धनारीश्वर के रूप में आते हैं। अर्धनारीश्वर की पूजा इसलिए नहीं की जाती है क्योंकि अर्धनारीश्वर की जो शक्ति है वो इतनी ज़्यादा हाई एनर्जी वाली है जो आपके लिए डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकती है। जैसे आ, कई ऐसे मंदिर भारत में हैं जहां महिलाओं का प्रवेश वर्जित है, कई ऐसे मंदिर हैं जहां पुरुषों का प्रवेश वर्जित है। आ, एक मंदिर है ब्रह्मा जी का जहां पर मैरिड पुरुषों को, शादीशुदा लड़कों को नहीं जाना अलाउ है, अलाउ नहीं है जाना उनका। क्यों? क्योंकि वो उनके मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर देगी, तो वो एनर्जी लेवल उस तरह का है वहाँ पे। खैर, पहला कार्ड लेते हैं, आपके लिए आया है जजमेंट। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए मेरे पास कार्ड अपीयर हुआ है the star. Card number three आपके लिए अपीयर हुआ है three of wands. Fourth position पर आपके लिए नाइन ऑफ सोर्ड, बहुत बढ़िया। और आपके लिए लास्ट कार्ड आया है टू ऑफ सॉर्ड, ये भी बहुत बढ़िया। दो कार्ड मेरे आखिरी के निगेटिव आ गए। चलो, <clears throat> कितनी भी कोशिश कर लें पॉजिटिव होने की, निगेटिविटी को रोक नहीं पा रहे ना <laughs> लेकिन आपकी कोशिश अच्छी है, बुरी नहीं है। हो क्या रहा है कि कई बार तो धोखे और कई बार आप खुद को धोखा देते हैं, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं। हम जानते हैं कितने पानी में हैं, हर व्यक्ति को अपनी गलती का आभास और एहसास होता है, लेकिन कई बार हम अपनी गलतियों को इग्नोर करना चुन लेते हैं। हमारा वो इग्नोर करना चुनना आपके लिए इस समय नुकसानदेह है, क्योंकि ये एनर्जी को निगेटिव करता जा रहा है। इस निगेटिव एनर्जी की वजह से बहुत सारी चीज़ें आप साधने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ हो नहीं रहा है। पास्ट में थोड़ा चलें, आपने चीज़ों को बेहतर किया, आपने काफ़ी कुछ अचीव किया, लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं बनी, वो चीज़ें कनेक्ट कंटिन्यूटी में नहीं आई, प्रॉब्लम होती चली गई। आप कई बार ऐसा भी मौका आया जब आप प्लानिंग में चूक गए, आपने सही योजना नहीं बनाई और उस योजना ना बना पाने का नुकसान आप तो उठाए ही रहे हैं।
वे मामले जहां पर आप अपनी चीज़ों को एक ऐसे मोड़ पर ले जा सकते थे, एक ऐसी दिशा में मोड़ सकते थे जहां से चीज़ें बेहतरी की ओर मुड़ जाती, आपने डिस्ट्रैक्शन की ओर चुनना स्वीकार कर लिया और डिस्ट्रैक्शन को चुन करके आपने चीज़ों को फिर ख़राब किया। वर्तमान में एक ऐसी परिस्थिति जहां हो सकता है कि आपने सोचा हो कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन मन के उस, जिसको क्या कहते हैं, चोर का क्या करें, मन के चोर का जो बता रहा है कि भाई ठीक नहीं हो रहा कुछ भी, बहना सब गड़बड़ हो रही है। इस पूरे मामले में आपका आगे बढ़ना एक दुविधाजनक स्थिति दिखाता है और इस दुविधाजनक स्थिति में आप समझ नहीं सकते या समझ नहीं पा रहे हैं कि करना क्या है, क्या नहीं करना है। एनर्जी को पॉजिटिव करने की हर कोशिश <coughs> एनर्जी को पॉजिटिव करने की हर कोशिश लगभग नाकाम हो रही है और निगेटिविटी हावी होती जा रही है। और इस नकारात्मकता ने अब कुछ मामलों में इस तरह से आपके अंदर एक व्यापकता लानी शुरू करी है कि ये निगेटिविटी भी अब थोड़ी स्मूथ लगनी शुरू हो गई है। नकारात्मकता बनी है लेकिन अब चीज़ें ठीक है, उसके ऊपर से हमने चद्दर बिछा करके चीज़ों को नीचे ढक दिया है, ये वाली कंडीशन आ गई है। इस पूरे कंडीशन में आपको थोड़ा सुधार करने की ज़रूरत है। सबसे पहला तो अपने आप को धोखा देना बंद करिए। दूसरा, जो निगेटिव थिंकिंग आपकी चलती रहती है, एक, दूसरा जो निगेटिव थिंकिंग इंटेंशनली आप चलाते हैं, दोनों के अंतर को फील कर लीजिए पहले। जो चलती रहती है उससे समस्या नहीं है, वो तो प्रॉब्लम ही नहीं ना भाई, पंखा चल रहा है चल रहा है, हम थोड़ी चला रहे हैं। लेकिन अभी आपको आ, मेज कुर्सी लगा करके चढ़ा दिया जाए, बोले हाथ से पंखा चलाओ <laughs> छत का पंखा हाथ से घुमाओ, फिर परेशानी हो जाएगी। क्या, एक तो हाथ थक जाएगा, दूसरे गिरने का खतरा अलग, सिर फूट जाए। दैट मीन्स कि ये सिचुएशन जहां आप निगेटिविटी को इंटेंशनली सोचते हैं वही प्रॉब्लम है। जो ऑटो चल रही है वो प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि वो तो यार दिमाग में अपने आप आ रही है। हमारा दिमाग तो भैया स्वतंत्र है, खुद कुछ भी सोच ले। जो सो, उसको अपने आप को ये फील भी करना है कि मेरे दिमाग तुम कुछ भी सोचो यार, मेरा तुम्हारे से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमारा कोई लगाम थोड़ी लगा है, बटन थोड़ी कि बंद कर देंगे दिमाग सोचना बंद कर दे, सोच सकता है, लेकिन उस दिमाग के साथ कनेक्टिविटी मत लाइए। लेकिन आप जब जानबूझ के नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव एक्सपेक्ट करते हैं, दूसरों के साथ बुरा हो इस तरह की उम्मीदें करते हैं, दूसरे जिन्होंने आपको धोखा दिया उनके साथ में कुछ बुरा हो इसका इंतजार करते हैं, तो आपकी एनर्जीज नेगेटिव होती चली जाती हैं। आपको छोड़ देना है चीज़ों को, लेट गो, जाओ जहां जाना है। लेकिन अब एनर्जीज को पॉजिटिव करने के लिए स्वार्थी होना पड़ेगा।
कभी सुना है ना वो? अच्छा सुना तो होगा ही। कहते हैं जहर को जहर काटता है, कांटे को कांटे से निकालते हैं। अगर कुछ चुभ जाए तो क्या करते हैं, घर में से सुई उठाते हैं और हाथ में खोदना शुरू करते हैं उसे, और उसी सुई से दूसरा छोटी सी जो सुई है, भले वो किसी भी मेटल की हो, लकड़ी की हो, व्हाटएवर कुछ भी हो, दूसरी सुई को निकाल लेते, एक सुई दूसरे को निकाल देती है। तो अब यहाँ यही करना है, स्वार्थी होना है। एक स्वार्थी इंसान दूसरों का नुकसान करने के बारे में नहीं सोचता। आतंकवादियों से ज़्यादा परमार्थी, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैंने किसी को नहीं देखा। सारे आतंकवादी ऊपर वाले का काम करने के लिए बंदूक हाथ में उठा के पेट पे बम बांध के निकले हुए हैं। पढ़ लीजिए उनके बारे में, सुन लीजिए उनके बारे में, उनकी आइडियोलॉजी को पढ़ लीजिए, कहीं पर पूछ लीजिए किसी से। सब ऊपर वाले का काम करे, कोई अपने घर का काम नहीं कर रहा है। परमार्थियों ने जितना नुकसान समाज का किया है उतना स्वार्थियों ने नहीं किया। स्वार्थी आदमी, मेरा फायदा कैसे हो, तो इसमें दूसरा कहाँ है? कहीं नहीं है ना कि मैं दूसरे का नुकसान करूं फिर फायदा कमाऊं। नहीं, वो व्यक्ति जो दूसरे का नुकसान करके अपना फायदा कमाने की सोच रहा है वो स्वार्थी नहीं है, वो धोखेबाज है। फर्क समझिए। <laughs> समाज हमें कभी-कभी कुछ चीजों को उल्टा पुल्टा पढ़ाता है। स्वार्थी, स्व के अर्थ के लिए परेशान, इसमें दूसरा कहाँ है? स्वार्थी में कहीं इसके इसके शब्द की मीनिंग निकालिए अगर, ठीक है, वो डिक्शनरीज में जो भी दिया हो व्हाटएवर, उसको छोड़िए, इसकी शब्दशः मीनिंग निकालिए, अक्षरशः मीनिंग निकालिए, तो इसमें दूसरे की इन्वॉल्वमेंट नहीं है। वो व्यक्ति जो दूसरे को धोखा देना चाहता है वो धोखेबाज है। जो दूसरे का पैसा हड़पना चाहता है, धन हड़पना चाहता है, वो लालची है, धोखेबाज है। ऑब्वियस सी बात है। कोई अपना फायदा कमाना चाहता है तो वो स्वार्थी है। तो ये अच्छी चीज़ है। अगर सारी दुनिया स्वार्थी हो जाए तो दुनिया में बवाल खत्म हो जाएंगे। प्रॉब्लम है दूसरे को नीचा दिखाने की इंटेंशन। अब जो दूसरे को नीचा दिखाना चाहता है वो क्या है? वो नीच व्यक्ति है। सुना है ना नीच शब्द, अंग्रेजी वाला नीच नहीं कह रहा हूँ, हिंदी वाला। वो नीच है क्योंकि दूसरे को नीचा दिखाना चाहता है, दूसरे को गिराने के लिए खुद को गिराने को तैयार है। वो वाली कहानी सुनी थी ना कि पड़ोसी की आंख फूट जाए दोनों, इसलिए अपनी एक आंख फोड़ दी। भगवान ने वरदान दिया था ना कि तुम्हें जो मिलेगा उसका डबल उधर जाएगा, तो उसने अपनी एक आंख फोड़ दी ताकि पड़ोसी की दोनों आंख फूट जाए। <laughs> तो लोग खुद को भी तकलीफ देते हैं। देखिए टेररिस्ट यही करते हैं ना, खुद को तकलीफ देते हैं ताकि आपको तकलीफ हो जाए। कितनी तकलीफ खुद उठा लेते हैं। ये नहीं करना है, स्वार्थी बनना है, अपना फायदा देखना है और अपने काम से काम रखना है, दूसरे से लेना देना थोड़ा सा हटाना है। जब ये चीज करेंगे तो आपका अपना मार्ग क्लियर दिखेगा। और एक बार अपना रास्ता जब क्लियर दिखना शुरू हो जाए, अपना रास्ता दिखना शुरू हो जाए, तब उस पॉइंट पर पहुंचने की पॉसिबिलिटी बढ़ेगी जो पाजिटिविटी को ला सके जीवन में। अब लेते हैं ओरेकल कार्ड, गॉडेस गाइडेंस, ठीक है। तो देखते हैं कि गॉडेस यानी देवियां आपके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन देती हैं कि आपको पाजिटिविटी को अट्रैक्ट करने के लिए और क्या करना पड़ेगा। पहला तो स्वार्थी बनिए। कार्ड नंबर वन आपके लिए अपीयर हुआ है मावू, ये मदर नेचर है। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए है सेडना। सेडना एक ऐसी देवी हैं जो इस चीज में विश्वास करती हैं कि कुछ भी क्षय नहीं हो रहा, हर समय सृजन चल रहा है, ठीक है, हर समय सृजन हो रहा है, नया बन रहा है, पुराना जा भी रहा है तो नया आ रहा है, उसकी जगह ले रहा है, कुछ भी खत्म नहीं हो रहा। थर्ड पोजीशन पर आपके लिए हैं एरीन। एरीन एक ऐसी देवी हैं जो चाहती हैं कि सब कुछ शांति प्रियता के साथ चले, जल्दबाजी, घबराहट, युद्ध, इन सब की जरूरत इंसानों को नहीं है। लेकिन इंसान कहाँ मानने वाले हैं, इंसान तो परमार्थ में लगे हैं। हम दूसरे को मारते हैं ताकि तुम सुरक्षित रहो, तुम्हें मारते हैं ताकि वो सुरक्षित रहे। <laughs> व्हाइट तारा, व्हाइट तारा बहुत संवेदनशील मानी जाती हैं। आपके एक हल्के से स्पंदन को भी वो कैच करती हैं, उसको कैच करके आपके जीवन के अलग अलग मामलों के अलग अलग छोटे छोटे बदलावों की कैलकुलेशन करके एक तरह से, अब ऐसा नहीं वो पेन पेपर लेके बैठी चित्रगुप्त की तरह, एक तरह से कैलकुलेशन करके आपके जीवन को बेहतर करने के लिए हमेशा सिचुएशन को स्पंदित करती रहती हैं, वाइब्रेट करती हैं। आप पकड़ नहीं पाते तो आप उनसे कनेक्ट नहीं हो पाते, ठीक है। लास्ट कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है एथेना। एथेना को नॉर्मली शुरुआत में बुद्धिमत्ता की देवी माना जाता था। जैसे इजिप्शियन god है ना, वो थॉथ, नाम थोड़ा सा अजीब सा है, थॉथ कहते हैं, वो इजिप्शियन god थे और उनको बुद्धि का देवता कहा जाता था। और ये माना जाता था, ये कहानियों में है कि थॉथ इतने बुद्धिमान थे कि उन्होंने अपनी प्रतिकृतियां बना रखी थी, अपनी अलग अलग प्रतिकृतियां, बड़े बुद्धिमान थे वे, एक तरह से साइंटिस्ट समझ लें, जो उनके ही काम में मदद करते रहते थे। <laughs> वे किसी को अपॉइंट नहीं करते थे, अपनी ही प्रतिकृतियों से अपना काम चलाते थे। ये बिल्कुल वैसा है जैसे फ्यूचर में कभी कोई साइंटिस्ट क्लोनिंग कर ले और अपने ही क्लोन्स को अपने ही काम के लिए लगा दे, क्योंकि सबका माइंड वैसा ही है, सारे वैसे ही सोचते हैं, सबका पैटर्न वही है। हालांकि आजकल की क्लोनिंग के मामले में कहते हैं कि समय का और परिवेश का परिवर्तन पड़ेगा तो क्लोन का दिमाग अलग हो सकता है, वो अलग चीज़ है। अब यहाँ पर <clears throat> एथेना जो है ये बुद्धिमत्ता की देवी हैं, लेकिन एथेना को गॉडेस ऑफ वॉर भी कहते हैं। <clears throat> ठीक है, और गॉडेस ऑफ वॉर इनको कुछ मामलों में ही कहा गया है। उस मामले में कहा गया था जब इन्होंने एथ, एक, एक शहर था ग्रीस में जिसकी रक्षा की थी, जिसे बाद में इनके नाम पर एथेंस कहा गया था। अब शुरुआत करते हैं। <clears throat> जो मैं अभी आपको बता रहा था, आपको अपने आप को थोड़ा सा पर्सनलाइज करना है, थोड़ा सा स्वार्थी बनना है। सबसे पहले हम सेडना की बात करते हैं। सेडना कहती हैं कि अगर तुम कल के लिए परेशान हो, देखिए यहाँ मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूं कि अब एक तरह से समझिए गॉडेस गाइडेंस चल रहा है, तो ईश्वर की जो बातें हैं मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, मीडिएट कर रहा हूँ, बोल वो ही रही हैं। ठीक है, सेडना कहती हैं कि तुम जो कल की कल का इंतजार करते हो, उस कल के इंतजार की बजाय तुम्हें वर्तमान में अभी होना होगा। बी, बी मतलब प्रेजेंट, अंग्रेजी में एक शब्द है ना बी, बी का मतलब वो बी डबल ई नहीं, बी ई, बी मतलब अभी आपको प्रेजेंट होना होगा, इस इस पोजीशन में, इस इस मोमेंट में होना होगा। और जब इस मोमेंट में आप होते हैं, हम या तो आगे होते हैं या पीछे होते हैं, या तो हम पास्ट में चल रहे हैं या तो फ्यूचर में चल रहे हैं। रात को सो रहे हैं, सुबह हमें छः बजे उठना है, अलार्म लगा दो, हम भविष्य में जी रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम वर्तमान में सो नहीं रहे, हम सुबह उठने के लिए सो रहे हैं। <laughs> तो ये भविष्य में सोना हुआ। पास्ट की कोई चीज़ हमें तंग कर रही है, उसे सोच सोच कर हम परेशान हो रहे हैं, तो हम पास्ट में जी रहे हैं। जब हम वर्तमान में, छोटे बच्चे कभी एकदम जिनको इन्फेंट कहते हैं, इन्फेंट का मतलब होता है देवदूत, छोटे बच्चों कहते हैं ना भगवान का रूप होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके चेहरे पे तनाव नहीं होता, खुश होते हैं। जब भूख लगती है तभी रोते हैं, वरना खुश खेलते रहते हैं, जो मिला उससे खेलते हैं। और छोटे बच्चे हर चीज़ मुंह में डालते हैं, क्योंकि जो मुंह होता है ये समझने की पहली कड़ी है। जो अभी बच्चे की जो इंद्रियां हैं, जो सेंसेस हैं, वो उतने डेवलप नहीं हुए होते हैं, तो इसलिए वो हर चीज़ को मुंह में रख के सेंस करना चाहता है, क्या ये मुंह में रखना चाहता है अपने। तो इन्फेंट उनको इसीलिए कहते हैं क्योंकि उसका कोई पास्ट नहीं है और कोई फ्यूचर नहीं है। बच्चा कल क्या हुआ इसकी परवाह में नहीं है, इसकी चिंता में नहीं है, फ्यूचर में क्या होगा उसकी भी चिंता में नहीं है। छोटे बच्चे से खिलौना नहीं ले सकते आप, क्यों? क्योंकि वो प्रेजेंट में पकड़ कर बैठा हुआ है, उसे परवाह नहीं है कि ये दे दिया तो फ्यूचर में बहुत आ जाएगा। बच्चा जब बड़ा होता है, थोड़ा कम्युनिकेट करने लगता है, तब माँ बाप समझाते हैं कि अरे दे दो यार, तुम्हें और बड़ा ला देंगे। अब आपने क्या किया, उस बच्चे को फ्यूचर में खींच लिया।
अब वो बच्चा फ्यूचरिस्टिक होगा कि ये अगर छोड़ देंगे तो इससे बेहतर मिल जाएगा, एक वायदा हो गया। और आपने अगर बेहतर दे दिया, मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि ये नहीं करना चाहिए, मैं सिर्फ सिचुएशन को समझा रहा हूँ। आपने जिस दिन उसको बेहतर दे दिया, पुराने वाले से बड़ा, बच्चे को फ्यूचरिस्टिक होना सिखा दिया गया। ठीक, किसी पुरानी बच्चे ने आज गलती करी, उसकी पुरानी गलती को याद करके उसे डांटा गया, तो आपने बच्चे को पास्ट में भी जीना सिखा दिया। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो सेडना कहती हैं कि वर्तमान में रुको, फ्यूचर या कल तो आ रहा है ना, तुम क्यों जाते हो कल में, वो तो आएगा, उसे आने तो दो, यहीं रुक जाओ। और मावो कहती हैं, मावो कहती हैं रीन के साथ में, अच्छा जी ये दोनों एक साथ। मावो कहती हैं कि वो घटनाक्रम जो तुम्हारी ज़िंदगी में घटित हो रहे हैं, तुम्हारी अपनी, किसी और की नहीं, उनका शांतिपूर्वक अवलोकन करो और स्वीकार करो। अभी आपको बताया ना, स्वार्थी होइए, इसको एक्सपेंड कर रही हैं ये, कैसे होना है स्वार्थी। अपने जीवन में घटती घटनाओं का अवलोकन करो और उनको स्वीकार करो, क्योंकि वो जो स्वीकार्यता स्वीकार्यता है, वो स्वीकार करने की जो आपकी टेंडेंसी बनेगी या एक कार्य आप करेंगे स्वीकार करने का, वो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेंसिटिव करनी शुरू करेगी, वो भी अपने साथ कनेक्ट होने के लिए। हम हमेशा दूसरों से कनेक्ट होते हैं। सुबह उठ गए, नाश्ता बना कि नहीं बना, फैमिली में जो नाश्ता बनाने वाली है या जो बनाने वाला है, आजकल तो वाला भी है, उससे पूछते हैं भाई नाश्ता बना। हम अपने बारे में नहीं कनेक्ट हैं। कभी कभी तो ये भी होता है कोई और हमें सुबह सुबह बता रहा होता है कि जाओ ब्रश कर लो, फ्रेश हो लो, नहा लो, <laughs> क्योंकि हमारा कनेक्शन खुद से टूटा हुआ है ना। अगर हम खुद में कनेक्ट हों तो गाइडेंस की ज़रूरत, दूसरे लोगों के एडवाइजेस की ज़रूरत कम से कम पड़ेगी। तो वाइट तारा कहते हैं कि तब एक स्पंदन होगा और वो वाइब्रेशन आपको खुद में कनेक्ट होने में हेल्प करेगी। और अब एथना कहती हैं कि फिर परवाह नहीं करनी दूसरों की, बिल्कुल नहीं करनी। और ये कहती हैं कि एक्सट्रीम स्वार्थी हो जाइए, सिर्फ अपने बारे में सोचिए और अपने जीवन को एक ऐसी कंडीशन में ले जाने की कोशिश करिए जहां आप सिर्फ आप और अकेले आप अपने आप को बेहतर पोजीशन में देखना चाहते हैं, और तब खुलेंगे द्वार जो पाजिटिविटी को खींचना शुरू करेंगे। पाजिटिविटी खींचेगी। भगवान बुद्ध ने अकेले ज्ञान प्राप्त किया था, भीड़ के साथ थोड़ी ना ज्ञान प्राप्त किया था कि 150 लोग इकट्ठे चले गए भैया ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, बट थोड़ी रहा है, समझिए ना।
अकेले ज्ञान प्राप्त किया था। भगवान नेमिनाथ को जब ज्ञान मिला, उस मोमेंट को अगर हम हिस्ट्री में देखें तो उस समय तक कृष्ण जानते तो थे, लेकिन अगर कहानियों के हिसाब से चलें या एक प्रकार से हम दो मिनट के लिए माने कि भगवान कृष्ण एक व्यक्ति थे जो उस काल में थे, तो नेमिनाथ की स्पिरिचुअलिटी का लेवल उनसे ऊपर था। कृष्ण भगवान के चचेरे भाई जो जैन में तेईसवें तीर्थंकर हैं, चचेरे भाई थे कृष्ण भगवान के, और उन्होंने ही भगवान कृष्ण को मोर पंख दिया था जो उनके मुकुट में लगता है, नेमिनाथ ने दिया था। ठीक है, इसकी भी अपनी कहानी है। तो यहाँ जब वो एक तरह से द्वार खुलना शुरू होगा और पाजिटिविटी आनी शुरू होगी तो आपको सिर्फ खुद को पॉजिटिव करने पर ध्यान देना है, दूसरों तक पाजिटिविटी पहुंच जाए, इसको फ़ायदा उसको फ़ायदा सबको फ़ायदा, सबका साथ सबका विकास बाद में कर लेना, पहले अपना साथ और अपना विकास कर लीजिए। ठीक, वो मोदी जी के ऊपर छोड़िए, वो करेंगे बाकी सबका। और जब आप इस तरह करेंगे तो आपको ये फीलिंग भी आएगी कि आप थोड़ा सा इंट्रोवर्ट या स्वार्थी हुए हैं और आपको इस फीलिंग के साथ एग्री कर लेना है। जब एग्री कर लेंगे तो चीज़ें आपके अकॉर्डिंग चलनी शुरू होंगी और जब पाजिटिविटी जीवन में आती चली जाएगी लगातार, तो आपका अपना जो मन है वो शांति भी फील करेगा और आपसे दूसरों को फ़ायदा अपने आप होगा, आपको खींच खींच के नहीं करना अपने आप को। ठीक है, इस चीज़ को समझ लीजिए। तो पाइल नंबर टू, ये रीडिंग यहीं पर क्लोज हुई। मैंने आपको बता दिया है चीज़ें कैसे ऑपरेट करनी है, अब उस तरह करने की कोशिश करिएगा। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello pile number three, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को चुना था पाइल के रूप में। मेरे बगल में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी। चलिए अब आपके लिए रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा जिस पर हो जाए उसे जीवन में किसी चीज़ की कमी हो नहीं सकती। भगवान विष्णु पालक हैं, जगत का पालन करते हैं, उनको जगन्नाथ कहते हैं, जगत के नाथ जगन्नाथ। ठीक, और माता लक्ष्मी धन की देवी हैं, वैभव की देवी हैं। सिर्फ धन नहीं, धन और वैभव, पैसा, मनी एंड प्रॉस्पेरिटी। अगर लक्ष्मी की कृपा से मनी आ जाए लेकिन प्रॉस्पेरिटी ना आए, ठीक है, प्रॉस्पेरिटी ना आए तो आप उस पैसे के होते हुए भी बेकार हैं। आपने ऐसे लोगों को देखा होगा, पैसा बहुत है उनके पास लेकिन बेकार, ना खाने का सहूर ना पहनने का। <laughs> प्रॉब्लम उस पर्सन में नहीं है, उनके पास प्रॉस्पेरिटी नहीं है। और ऐसे भी लोग हैं जिनके पास प्रॉस्पेरिटी है, पैसा थोड़ा कम है, ठीक है, माता अब वो अपने हिसाब से डिसाइड करती हैं कि इसको कितना देना है, लेकिन उनने प्रॉस्पेरिटी दे दी, उस थोड़े में भी उनने इतना बढ़िया मैनेज किया है कि वाह वाह। तो ये चीज़ है, ठीक है। तो इनकी कृपा बहुत ज़रूरी है। और मैंने एक रीडिंग भी करी है लक्ष्मी नारायण की के बारे में, मतलब वो पूरा वीडियो है, तो या तो जब आप देख रहे हैं वो अपलोड हो चुका होगा या फिर इसके बाद अपलोड होगा, मतलब थोड़ा सा एडिटर्स के पास जाता है तो कुछ आगे पीछे कभी कभी हो जाता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि शायद वो अपलोड हो चुका होगा। <laughs> अगर हो चुका है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं आपके लिए। पहला कार्ड आपके लिए है knight of swords, second position पर आपके लिए है द चैरियट, थर्ड नंबर पर आपके लिए है ace of coins, fourth position पर आपके लिए है सिक्स ऑफ कॉइन, और लास्ट कार्ड आपके लिए जो अपीयर हुआ है this one is two of cups, ठीक है। तो पांच कार्ड हमारे पास अपीयर ट्रेडिशनल टैरो डेक से। पाइल नंबर वन, सोचने समझने के बावजूद की गई गलतियां आपके जीवन को एक नए मोड़ दे देती हैं, एक ऐसा मोड़ दे देती हैं जहां पर आपको ये लगता है कि शायद चीज़ें सही हैं, शायद चीज़ें गलत हैं, जहां एक रिग्रेट, एक गिल्ट भी आती है और एक खुशी भी आती है कि शायद आपने सही काम किया, दूसरों की मदद भी कर दी, अपने बारे में थोड़ा कम सोचा, क्योंकि हमारी सोसाइटी क्योंकि हमारी सोसाइटी हमको लगभग यही सिखाकर चलती है कि खुद के बारे में मत सोचो, ठीक है, दूसरों के बारे में सोचो। आपने कभी सोचा है, कहते भगवान की पूजा करो, भगवान के बारे में उनके प्रति श्रद्धा का भाव रखो, उनके प्रति अपने आप को समर्पित करो, ठीक। धर्म ग्रंथ, मैं उन ग्रंथों की बात नहीं कर रहा, उन किताबों की बात नहीं कर रहा जो एक ईश्वर में विश्वास करते हैं, मैं उन पर कोई चर्चा नहीं करूंगा और उनके बारे में कुछ नहीं कर रहा। धर्म ग्रंथ कहते हैं कि तुम्हें ईश्वर के प्रति अपने विश्वास को बढ़ाना है। वो ये नहीं कहते दूसरे को पकड़ के लाओ और विश्वास कराओ, उसकी मुंडी पकड़ के लाओ और दबा दो यहाँ पर कि भैया तुम भी झुक जाओ, नहीं। सनातन कहता है जिसे जो मानना है माने। इसलिए मैंने कई बार कहा है कि अगर सनातन की परिपक्व व्याख्या कर दी जाए तो दुनिया में जितने अपने आप को रिलीजन मानते हैं सब इसकी छत्र छाया के नीचे आ जाएंगे, क्योंकि द्वैत भी हमारे यहाँ है, अद्वैत भी हमारे यहाँ है, सकार भी है, निराकार भी है। जाओगे कहाँ पर? निराकार ब्रह्म, निराकार मतलब ईश्वर का कोई आकार नहीं, एक पूरी पूरी एक एक पूरी पूरी शाखा है निराकार ब्रह्म की, कोई आकार ही नहीं ईश्वर का। सारी मूर्तियां यूजलेस है, तोड़ डालो सारी मूर्तियां, निराकार ब्रह्म।
तंत्र है जो कहता है मूर्ति जरूरी भी है और नहीं भी है, मूर्तियों की पूजा भी करनी है और उनको फेंक भी देना है, विसर्जित जिसको कहते हैं, विसर्जन कर देना है। मैं कभी-कभी थोड़ा मॉडर्न लैंग्वेज यूज़ करता हूँ तो बुरा मत माना करिए, और अगर कुछ बातें इनअप्रोप्रिएट लगती हैं तो उसके मर्म को समझिए, ठीक है। विसर्जन कर देना है, दैट मीन्स उस मूर्ति से भी छुटकारा पाना है। क्यों? क्योंकि मेरे और उनके बीच में वो मूर्ति बीच में बाधा बन रही है, उसे भी हटाना है, ठीक। लेकिन मूर्ति जरूरी भी है, क्यों? क्योंकि उनके और मेरे कनेक्टिविटी के लिए ये इनिशियल स्टेज पर है, ठीक है, इनिशियल स्टेज पर। जैसे किसी से मिलने जाना है तो अपॉइंटमेंट लेते हैं। अपॉइंटमेंट क्या है? एक इनिशियल स्टेज है। जब आप उससे मुलाकात कर लिए तो अपॉइंटमेंट का अगर कोई एक पेपर है या अपॉइंटमेंट का कोई रिटर्न फॉर्मेट आपके पास है तो उसकी ज़रूरत नहीं ना, तो मुलाकात हो गई। अब बीच वाले पर्सन की ज़रूरत नहीं या बीच में किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो ये वैसा ही है। तो यहाँ आपको पहली चीज़ है, समझ लीजिए, पाजिटिविटी, पॉजिटिव एनर्जी लगातार आपके पास आ रही है। आप उस एनर्जी को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, आप उस एनर्जी का फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। वो एनर्जी एक तरह से हवा की तरह चलती है और आपको छूकर निकल जाती है। आपको क्या करना है? रोकना है, थोड़ा सा बैरियर बनाना है। बैरियर कैसे बनाएंगे? निर्णय लेना बहुत बढ़िया बात है, निर्णय ना लेना उससे भी मज़ेदार बात है, क्योंकि तब किसी तरह की अकाउंटेबिलिटी नहीं बनती, ठीक है। अगर निर्णय दूसरों पर छोड़ दिया जाए तब तो क्या कहने, क्योंकि दूसरे की अकाउंटेबिलिटी बनती है और हम ब्लेम आसानी से कर सकते हैं। तो ये सारी हरकतें बंद करनी है और खुद से डिसीजन लेना शुरू करना है, ठीक है। जब आप अपने लिए आगे बढ़ कर के निर्णय लेंगे तब एक नए का उदय होगा <clears throat> और जो नए का उदय होगा वो एक टारगेट क्रिएट करेगा जिसे अचीव करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। टारगेटलेसनेस, सोचते तो बहुत हैं, करते कुछ नहीं। सोच तो बड़ी वाइड है, बहुत बढ़िया है, चांद पे चले जाएं, जाएंगे कैसे? पतंग उड़ा के <laughs> रॉकेट लेना पड़ेगा ना। तो अपने से निर्णय लेना शुरू करिए। मुझे फला चीज करनी है, कोई मदद कर दे। क्यों कर दे भाई? तुम्हारी मदद क्यों कोई कर दे? इस दुनिया में आए तो अकेले थे ना, मदद लेके थोड़ी आए थे। अकेले ही जाओगे, ऐसा थोड़ी बंधु बटोर कर सबको चल भाई साथ में नहीं ले जाओगे। अकेले हो, अकेले आए और अकेले जाना है। किसी दार्शनिक ने लिखा था कि इस पूरी दुनिया में सारे रिश्ते नातों के बावजूद हम अकेले हैं, और सच ही अकेले हैं। मैंने कई बार ये भी कहा है, भगवान बुद्ध को अकेले ही ज्ञान प्राप्त हुआ था, अकेले, ऑल अलोन, सबके साथ नहीं। भगवान बुद्ध के हजारों शिष्यों को ज्ञान प्राप्त हुआ, एक एक करके हुआ, जिनको जिनको भी होता गया उनको अकेले हुआ।
भगवान बुद्ध शरीर छोड़कर चले गए, जो सबसे पास में था आनंद, उसको ही परम ज्ञान नहीं मिला। भगवान बुद्ध की शिक्षाएं जब आ, एक बुक के रूप में या समझे ग्रंथ के रूप में संलग संकलित की जा रही थी, लिखी जा रही थी, तो आनंद को उस पूरी कमेटी से बाहर निकाल के बैठा दिया गया था कि तुम बाहर बैठ जाओ, तुम उपलब्ध नहीं हुए, तुम उस हायर स्पिरिचुअलिटी लेवल पर पहुंचे ही नहीं हो। भगवान बुद्ध के बिल्कुल बगल में था, एकदम बगल बैठा रहता था, बगल में ही तो था ना। हर कहानी में आनंद है। एक बार आनंद ने पूछा, भगवान बुद्ध के साथ आनंद, इधर आनंद, उधर आनंद, सब तरफ आनंद। देवव्रत उनका जो बड़ा भाई था वही आनंद था, इसकी भी कहानी मैंने सुनाई है। तो कहने का मतलब यह है कि आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। लगातार पाजिटिविटी बनी हुई है, उस पाजिटिविटी को रोक नहीं पा रहे हैं और उसे रोकने की कोशिश करनी है। गॉडेस गाइडेंस कार्ड, इसको देखते हैं कि अब गॉडेस समझाएंगी आपको कि आप अपनी उस पाजिटिविटी को जो हवा की तरह आती है और चली जाती है, उसे रोकेंगे कैसे या उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे ताकि आपके जीवन में चीज़ें सुधरें। सबसे पहली गॉडेस आपके लिए है व्हाइट तारा। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए गॉडेस हैं ब्राइट। ब्राइट का मतलब बताने की ज़रूरत तो है नहीं, एक पूरी पूरी रोशनी जो अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाती है। थर्ड पोजीशन पर एरियाकोरा। फोर्थ पोजीशन पर आपके लिए माता सरस्वती और आपके लिए जो लास्ट में अपीयर हुई हैं ये हैं क्षेल। तो पांच देवियां मेरे पास अपीयर हो गई हैं। अच्छा, इक्शेल यहाँ पर आई हैं और ये कहती हैं कि आपको एक ऐसे सुधार की ज़रूरत है जो बिल्कुल मेडिसिन की तरह होना चाहिए। <laughs> अभी बताती हैं वो, बस एक ही लाइन आई उनसे, अभी आएगी और लाइन। सबसे पहले सेंसिटिव होना शुरू कर दीजिए। सेंसिटिविटी की कमी है, जो पॉजिटिव एनर्जी आसपास से निकल रही है वो सेंसिटिविटी के लैक की वजह से फील नहीं होती है और उसी लैक में निगेटिव सेंसेस ज़्यादा इम्प्रूवली काम कर रहे हैं, इसलिए नकारात्मकता ज़्यादा मिलती है और फील होती है पाजिटिविटी कम। ब्राइट कहती हैं कि आप अपने अंदर की शाइन को फील कर नहीं पा रहे हैं। एक छोटा सा मेडिटेशन आपको करना होगा। अगर आप इस चीज़ को देखिए, अभी जो बताऊंगा वो तो ठीक है, उसको फॉलो करेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन ब्राइट कहती हैं कि एक छोटे से मेडिटेशन कोर्स को आप कर लें जो बता रहा हूँ, तो चीज़ें थोड़ा जल्दी हो जाएंगी और समझ में आ जाएगा। सिर्फ इतना ही करना है।
बहुत अच्छे। एक दिया, या तो देखिए दो दो, दोनों में से एक को चूज कर लें, जो तरीका आपको पसंद है। दो तरीके बता देते हैं। ये कहती हैं तुम एक दिया जला लो और अपनी पलकों में एक बार आंसू आने तक उसे प्यार से देख लो, मुस्कुरा कर, हंस करके, इत्मीनान से, पलकें मत झपकाओ। एक बार आंसू आए, आंखें बंद, गिर जाने दो सारे आंसू, खत्म आज का काम। ठीक। उस दिए की शाइन, उसकी लौ, उसका जो ब्राइटनेस है वो अपने अंदर फील करो कि आता जा रहा है। यह है पहला विधि। दूसरी विधि बड़ी मज़ेदार है। <laughs> ये जो दूसरी बताने जा रहा हूँ ये विधि, हालांकि देखिए सारी विधियां कहीं ना कहीं कनेक्ट हो जाती हैं विज्ञान भैरव तंत्र से। वो वाली विधि, ये वाली विधि दोनों एक ही है। एक ही विधि के दो अलग अलग फॉर्मेट्स हैं, तरीके हैं। अब कुछ हद तक एक ही हैं। दूसरी विधि है कि आंखें बंद करके बैठो और महसूस करो कि आपके भीतर में एक लौ जल रही है जो थोड़ी सी शेक हो रही है और स्थिरता लाती है। हल्की सी शेकनेस और स्थिरता के मध्य में जो एक ब्राइट ऑरा बन रहा है, एक एक जब कोई दिया जलता है ना तो उस, आप अगर ध्यान से देखें तो उसके चारों ओर एक थोड़ा सा प्रकाश और फैला होता है थोड़ी दूर पर। वो जो ऑरा है वो आपकी बॉडी में फील करना है, बस इतना सही काम है। दो मिनट एनफ है, हाँ दो मिनट एनफ है, ठीक है। तो दो मिनट की फीलिंग कर सकते हैं। अब ये जो दो मिनट की फीलिंग है, हाँ जी, ये दो मिनट की फीलिंग दिन भर में मल्टीपल बार कर सकते हैं। ऑफिस में बैठे हैं, दो मिनट के लिए अंदर चले जाइए, महसूस कर लीजिए, ठीक है। दो मिनट ये बहुत बड़ा काम कर देगा आपकी सेंसिटिविटी के एक तरह से। हालांकि सेंसिटिविटी के ऑर्गन उस तरह से नहीं होते स्पिरिचुअलिटी के, लेकिन समझने के लिए समझे कि आपके सेंसिटिविटी ऑर्गन्स इंप्रूव हो जाएंगे, समझ तेज हो जाएगी। और फिर एरो करा कहती हैं कि अब जब ये चीज़ें होंगी तो अंदर से फूल खिलने की फीलिंग आ जाएगी, मतलब एक खुशी जो भीतर से महसूस होगी अनायास। कभी बिना वजह खुश हुए हैं? बहुत मज़ेदार होता है वो वो मोमेंट बड़ा खैर वो कभी कभी मेडिटेशन के दौरान फील होता है, बिना वजह की खुशी, मुस्कुराते हैं। छोटे बच्चों को देखिए, छोटा बच्चा जो ना बोल पाता है ना समझ पाता है, जिसको कुछ भी नहीं पता। दो दिन के बच्चे, एक दिन के बच्चों को देखिए जिनको ये भी नहीं पता कि इधर देखना है कि उधर, कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है जी, रिस्पॉन्सलेस बच्चा, वो भी सो रहा होता है तो मुस्कुराता है। क्यों मुस्कुराता है? क्योंकि उसके अंदर कुछ खिल रहा होता है उस समय, जिसको बोलचाल की भाषा में कहते हैं बच्चे भगवान से बात कर रहे हैं या भगवान बच्चों से बात कर रहे हैं, तो हंसाते हैं, कभी रुला देते हैं।
वो जो खिलना होगा, वो जो खिलना होगा, अब सरस्वती कहती हैं कि उसे एक दिशा में मोड़ देना है, ठीक है, और दिशा में मोड़ना है। और यहाँ जो कि अभी शेल कह रही थी कि आपको अपने आप को एक मेडिसिन की तरह इस्तेमाल करना है, तो यही वो मेडिसिन है जिसे आपको इस्तेमाल करना है। मेडिसिन मतलब वो बाहर से कोई टैबलेट लेके नहीं खानी है। शेल कहती हैं कि जब इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व होके ये करना शुरू करेंगे तो ये एक मेडिसिन की तरह काम करेगी, एक मेडिसिन की तरह, और अंदर के फूल को सही तरीके से खिलने में मदद करेगी। और एक बार भीतर का फूल खिला तो जो पाजिटिविटी आ रही है लेकिन रुक नहीं रही है, आपको टच करके निकल जाती है, स्थिरता नहीं ला रही, वो रुकेगी, स्थिर होगी और आपके सराउंडिंग घूमना शुरू करेगी, गोल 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 गोल। और जब वो घूमना शुरू करेगी तो वह एक तरह की वाइब्रेशन होगी जो आपके जीवन को नए आयामों से और नई खुशियों से भर देगा, जिसमें कई परसेंटेज ऐसे होंगे जो अनायास होंगे, यू मतलब जिसका कोई और छोर नहीं है, नाहक की खुशी। जैसे आपने सुना होगा ना, कहते हैं समाधि, समाधि एक शब्द है, ध्यान में समाधि परम अवस्था मानी जाती है। समाधि क्यों कहते हैं उसको जानते हैं? इसलिए कहते हैं कि उस लेवल पर जब कोई पहुंच जाए तो उसके लिए टाइमलेसनेस हो जाती है, समय का बोध खत्म हो जाता है। फिर एक मिनट बैठे, एक घंटे बैठे, एक दिन बैठे, एक साल बैठे ध्यान में, उसे फ़र्क नहीं पड़ता, उसे उठाना पड़ता है, समाधि की अवस्था से जगाना पड़ता है। कभी-कभी तो उसे खुद अपनी बॉडी को जगाना पड़ता है, अपने आप को जगाना पड़ता है कि अब उठ जाओ, क्योंकि वो अवस्था है जिसे तुरिया कहा गया है, जो अनवरत चलती है और एक परम आनंद की अनुभूति देती है। उस आनंद को बताया और समझाया नहीं जा सकता, नहीं समझा सकते उसको। तो वो चीज़ें मिलनी शुरू होंगी। अब आप एक्चुअली तुरिया में नहीं जाएंगे, लेकिन एक स्लाइटली उसका एक स्वाद आपको मिलना शुरू हो जाएगा और वही स्वाद आपको पाजिटिविटी को एक तरह से अपने आप में कलेक्ट करने में मजबूत कर देगा, हेल्प कर देगा। और उस तरह से जब चीज़ें हो जाएंगी तो आपके जीवन में पाजिटिविटी की बाहर चल तो रही है, बस वो रुकनी शुरू हो जाएगी और बहुत कुछ बदल जाएगा। तो पाइल नंबर थ्री आपके लिए आज की रीडिंग यहीं क्लोज करता हूँ। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.